है, यदि a is to be बराबर three is to five, C is to B, B is to C नहीं है, C is to be बराबर three is to two, C is to D बराबर फाइव is to six, तो ए इज टू डी बराबर क्या होगा बताना है, यानी कि ए अनुपात डी क्या होगा ये आप लोगों को बताना है। तो बताएं इसका आंसर क्या आएगा, सॉल्व कर सकते हैं। देखिए थोड़ा सा इसमें आप लोगों को देखना है, संख्याएं यहाँ पे जो दी जाती हैं और सॉल्व किया जाता है किस फॉर्मेट में होती है, S to B, B to C, C to D, D to E, ऐसे होती है, ठीक है। तो यहां पे आप देख रहे हैं ए इज टू बी बराबर थ्री इज टू फाइव दिया है, यहां सी इज टू बी दिया है, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, सी इज टू बी की जगह पे आप लिख सकते हैं बी इज टू सी। तो ये क्या होगा, देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, ये सी की वैल्यू थ्री है, बी की वैल्यू टू है, तो अगर सी इज टू बी को बी इज टू सी लिखेंगे तो थ्री इज टू टू को क्या लिखेंगे, टू इज टू थ्री। क्लियर है सभी को? तो बी इज टू सी बराबर क्या होगा, two is to three, C is to D बराबर क्या होगा, फाइव इज टू सिक्स। तो आपसे अगर प्रश्न में यहां पे ए इज टू डी ना देके अगर आपसे पूछता A is to B is to C is to D क्या होगा, इतना बराबर क्या होगा, प्रश्न में ऐसे भी पूछ सकता है। और कई बार होता है ए इज टू बी और बी इज टू सी दिया रहता है और A is to B is to C पूछ लेता है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे A is to B is to C is to D क्या होगा, तो आप इसका आंसर क्या देंगे, इसे सॉल्व करेंगे। देखिए समझाते हैं सभी स्टूडेंट, थोड़ा सा समझेंगे, कोशिश करेंगे आप सभी स्टूडेंट। हम लोगों को बताना है अभी क्या, अभी बताएंगे इस प्रश्न का आंसर ए इज टू डी निकाल सकते हैं, बहुत ही आसान तरीका है, लेकिन थोड़ा सा समझिए पहले। अगर आपसे पूछ ले A is to B is to C is to D, ध्यान दीजिएगा ये भी क्वेश्चन पूछा गया है इसलिए समझा देते हैं। देखिएगा A is to B is to C is to D, ठीक है, ध्यान दीजिए। तो ए इज टू बी बराबर क्या है, थ्री इज टू फाइव, ए के नीचे तीन, बी के नीचे पांच, बी इज टू सी क्या है, टू इज टू थ्री, तो बी के नीचे टू और सी के नीचे क्या होगा, थ्री। देखिएगा सी इज टू डी क्या है, ध्यान दीजिएगा, सी इज टू डी क्या है, फाइव इज टू सिक्स, तो सी के नीचे क्या होगा, फाइव, और यहां पे होगा डी के नीचे सिक्स। अब यहां पे देखिएगा, यहां पे आप लोगों को क्या करना है, बैलेंस करना है। बैलेंस कैसे करेंगे आप लोग देखिएगा, कुछ करने की जरूरत नहीं है, कुछ करने की जरूरत नहीं है। देखिएगा यहाँ पे फाइव है ना, बगल में खाली है तो आप यहाँ पे फाइव रख देंगे, यहाँ पे भी खाली है फाइव रखेंगे। देखिएगा यहाँ पे बगल में क्या है, टू है, टू रखेंगे। यहाँ पे क्या है, थ्री है, थ्री रखेंगे। यहाँ पे क्या है, फाइव है, फाइव, बगल में क्या है, फाइव फाइव, ठीक है। ये देखिएगा ये आएगा क्या, A is to B is to C is to D. अभी हम बता रहे हैं, अभी हम आपको उस प्रश्न का भी आंसर बताएंगे, पेन उठाने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन हम नहीं दिए थे तो सोचे कि इस प्रश्न पे ही बता दें ताकि आपके सामने अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो आप सॉल्व कर सके, ठीक है। अब देखिए डायरेक्ट गुना करना है, तीन गुना के छह, छह पच्चे तीस।
देखिए पांच गुना के दस, दस पचे पचास, सभी स्टूडेंट देखिए पांच तिहाई पंद्रह, पंद्रह पचे पचहत्तर, ध्यान दीजिएगा सेवेंटी फाइव। उसके बाद से पांच तिहाई पंद्रह, पंद्रह छके नब्बे। यहां पे जो रेशियो आया सभी स्टूडेंट देखिएगा thirty is to fifty is to seventy five is to ninety, ये रेशियो हुआ। सभी स्टूडेंट देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट का आंसर नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है अभी हम आपको बताएंगे आंसर आपका क्यों नहीं आ रहा है, अभी देखिएगा। तो ये रेशियो आया, आप चाहे तो इस रेशियो को क्या कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं। पांच से कटाएंगे तो पांच छके तीस, पांच दहा में पचास और पंद्रह पचे पचहत्तर और अठारह पचे नब्बे। तो ये जो रेशियो हुआ देखिएगा six is to ten is to fifteen is to eighteen, ये किसका रेशियो आया है, ये आया है A is to B is to C is to D का रेशियो आया। लेकिन अगर इस प्रश्न क्वेश्चन से हम लोग निकाले किसका, ए इज टू डी, क्योंकि प्रश्न हम लोगों से पूछा है क्या, ए इज टू डी। अगर ए इज टू डी की बात करें, ध्यान दीजिएगा ए इज टू डी, तो ए की वैल्यू क्या है सिक्स, डी की वैल्यू क्या है एटीन, यानी कि सिक्स इज टू एटीन, ठीक है। छह अनुपाते अठारह, छह अनुपाते अठारह क्या छोटा होगा, देखिएगा कटेगा, छह कम छह, छह थ्री अठारह, यानी कि ए इज टू डी क्या हुआ one is to three, A is to D क्या हुआ one is to three, one is to three देखिए ऑप्शन में किसी में है, देख रहे हैं किसी भी ऑप्शन में नहीं है। तो ज्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं, वन इज टू थ्री आता है और सोचने लगते हैं कि प्रश्न गलत है। प्रश्न गलत नहीं है या आप सॉल्व भी गलत नहीं किए हैं, सॉल्व सही है। इसमें थोड़ा सा समझना है, ये twelve is to thirty six है, ये ट्वेल्व इज टू फिफ्टीन है, ये फिफ्टीन इज टू थर्टी सिक्स। आप देख रहे हैं ये संख्याएं छोटी की जा सकती है इस रेशियो को, या आप चाहें तो इस रेशियो को बड़ा कर सकते हैं। देखिएगा अगर इसकी बात करें तो बारह एकम बारह और बारह तीन छत्तीस, ये क्या हुआ वन इज टू थ्री हुआ, इसलिए आंसर होगा क्या, ऑप्शन नंबर ए। देखिएगा आप चाहे तो इसको भी कर सकते हैं, बारह से रेशियो में किसी भी समान संख्या से गुना किया जाए तो रेशियो पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। रेशियो में किसी समान संख्या से गुना किया जाए तो रेशियो पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, भाग दिया जाए तो प्रभाव नहीं पड़ता है। ये आप सबको हम बताए हैं जब रेशियो एंड प्रोपोर्शन पढ़ा रहे थे तब, एकदम बेसिक से आप लोगों को पढ़ाए, उसमें समझाए। तो वन इज टू थ्री कौन सा हो रहा है, ऑप्शन नंबर ए हो रहा है, आपका ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा।